Hello friends, welcome back to the YouTube channel only wealth. तो फ्रेंड्स, NIFTY 50 के एनालिसिस वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखेंगे पोजिशनली किस तरीके से NIFTY 50 को हम ट्रेड कर सकते हैं, as well as for Monday intraday purpose किन लेवल पे इसको बेस्ट ट्रेड किया जा सकता है, कहाँ पे ये सपोर्ट ले सकती है और किन लेवल पे ये रेजिस्टेंस फेस कर सकती है। तो वीकली चार्ट फ्रेंड यहाँ पे मैंने लगा लिया है NIFTY 50 का। तो वीकली चार्ट में आप देख सकते हैं एक बुलिश चैनल में ये काफी हफ्तों से यहाँ पे कंटिन्यूअसली मूवमेंट दिए जा रही है। तो इसमें एक चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये एक हेल्दी बियरिश कैंडल फॉर्मेशन के बाद लास्ट 2 वीक में इतना कोई मोमेंटम यहाँ पे देखने को नहीं मिला। और एट प्रेजेंट देखें इस वाली कैंडल का हाई यहाँ पे है 19,766 और इस वीक की कैंडल का हाई है 19,675। That means previous week की इवन हाई को ये वाली कैंडल यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पाई है। तो मोमेंटम is still bearish यहाँ पे ये मान के हम चलते हैं, क्योंकि प्रीवियस वीक के हाई को भी ये कैंडल यहाँ पे ब्रेक करने में असफल रही है, इसीलिए मोमेंटम एट प्रेजेंट यहाँ पे बियरिश ही मान के चलेंगे। पोजिशनली जिन्होंने होल्ड करके रखा है NIFTY 50 को, तो वन डे के चार्ट पे हम डिस्कस कर लेते हैं कौन सी सपोर्ट और कौन सी लेवल पे ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो NIFTY 50 का डेली चार्ट यहाँ पे लगा लिया है। तो मेन यहाँ पे जो कॉल राइटर्स यहाँ पे बैठे हैं, इस लेवल पे बैठे हैं और यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक करने का मतलब है कॉल राइटर्स के यहाँ पे स्टॉप लॉसेस हिट होने स्टार्ट होंगे। That is 19,760 के लेवल पे यहाँ पे मेजर कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं और ये मेजर रेजिस्टेंस इसके लिए है। तो इसके ऊपर अगर NIFTY 50 में अप मूव हम एक्सपेक्ट करते हैं तो इसके ऊपर एटलीस्ट एक ब्रेकआउट और होल्ड करना काफी इंपॉर्टेंट इसमें है। तो ये एक रेजिस्टेंस है, आप मार्क कर लीजिए। और ये वाली जोन जो है एक यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट और मेजर सपोर्ट है, that is 19,456 and 19,255। 455 कर लीजिए, 19,455 और 19,255, ये एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट है NIFTY 50 के लिए। तो एट प्रेजेंट इस एक ये रेंज सी बन गई है, इस रेंज के बीच में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है और कैंडल्स भी इसी वजह से छोटी छोटी यहाँ पे फॉर्म हो रही है। तो काफी कॉशियस होके यहाँ पे ट्रेड करना, क्योंकि मोमेंटम यहाँ पे कम मिलेगा, क्योंकि एक रेंज में अब NIFTY 50 यहाँ पे फंस चुका है। एक यहाँ पे मोमेंटम मिल सकता है, ये ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन आप देख सकते हैं। आज का हाई यहाँ पे देखिए 19,675 का हाई है। तो अगर ये मंडे के TRADING सेशन में ओपन होते ही 19,675 के हाई को अगर यहाँ पे ब्रेक कर देती है तो फिर ये मोमेंटम इसे यहाँ पे 19,760 तक यहाँ पे लेके जा सकता है। तो काफी छोटी सी ही मूवमेंट है ये, तो ट्रैप भी हो सकते हैं, नहीं भी ट्रेड करेंगे तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। तो पोजिशनली मैंने इसमें जो सपोर्ट है एज वेल एज रेजिस्टेंस आपको यहाँ पे बता दिए हैं। एंड फॉर INTRADay पर्पस अगर हम इसमें बात करें तो 15 मिनट के चार्ट पे मैं आपको बताता हूँ कि INTRADay पर्पस में कौन सी लेवल इसमें इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो फॉर INTRADay पर्पस अगर इसमें 19,640 के ऊपर की ओपनिंग यहाँ पे हमें मिल जाती है, 19,640 आप नोट कर लीजिए, 19,640 के ऊपर की ओपनिंग यहाँ पे, और इसका हाई जो 75 के आसपास है इसके नीचे की ओपनिंग अगर मिल जाती है बेस्ट ओपनिंग रहेगी। इसमें मैं बाई साइड में प्रेफर करूंगा फर्स्ट 5 मिनट की कैंडल में ही अगर कोई सेटअप बनता है, क्योंकि फिर यहाँ पे एक छोटा सा मोमेंटम तो पकड़ में आ सकता है। और सेकंड अगर सपोज करिए ये डाउन साइड में ब्रेक करती है तो नेक्स्ट इसका यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा है 19,600। तो डाउन साइड में इतना मोमेंटम यहाँ पे नहीं मिलेगा as compare to up side, और अप साइड में भी इसी रेंज में अगर ओपन होता है तभी मोमेंटम मिलेगा। सपोज करिए किसी कारणवश गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है 19,600 के आसपास, तो 19,600 इसके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो 19,600 के आसपास हम बाइंग ही प्रेफर करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कंसोलिडेट करके अगर एक ब्रेकआउट देता है तो बाई साइड में ही प्रेफर करेंगे। अगर सपोज करिए यहाँ पे कंसोलिडेट करके और डाउन साइड में ब्रेक करता है तो मोमेंटम इतना फास्ट हमें नहीं मिलेगा, क्योंकि मोमेंटम हमें मिलेगा जब ये इस ट्रेंड लाइन को अपसाइड में ब्रेक करता है। तो गैप अप के केस में यहाँ पे बेस्ड ऑन PRICE ACTION ही यहाँ पे डिसाइड हमें करना होगा, क्योंकि बीच में अगर ओपन होगा तो दोनों ही साइड के यहाँ पे मोमेंटम हमें मिल सकते हैं, down side as well as up side. तो इसीलिए केयरफुल होके ही NIFTY 50 में कोई ट्रेड पकड़िएगा कुछ टाइम के लिए, जब तक ये इस चैनल से यहाँ पे बाहर नहीं आ जाता। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।